किसी ने क्या खूब कहा है मेरे साथियों कि जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आग के पीछे तेज़ हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पे मैं चुप था, मेरी बारी अब आई, मेरे कत्ल पे आप चुप हो, अगला नंबर आपका है। तो जय हिंद प्यारे साथियों, आप ऐसे इंतज़ार मत कीजिए, अभी से आप तैयार हो जाइए और अपने नंबर की, अपने बारी की आप इंतज़ार मत कीजिए मेरे भाई। सही को सही और गलत को गलत को गलत कहने का साहस और हिम्मत जुटाइए और मुखर होके बोलिए जो भी बोलना है आपको। और आपको अगर तैयारी करनी है Reasoning & Math Wallah पे, तो मैं आपको math और reasoning की बेस्ट कंटेंट आपको लाता रहूँगा आपके इस परिवार पे। तो मेरे साथी, एक बार आप कमेंट करके ये बताइए कि आप कैसे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। साथियों, मैं स्टार्ट किया हूं प्रतिशत, जो कि आपको पता ही है कि प्रतिशत जो है अंकगणित का एक अनोखा टॉपिक्स है, या ये कहें कि जिगर का टुकड़ा है मेरे साथी, और जिगर के बिना पूरा अधूरा और तन्हा रहता है, ये दुनिया बेगानी सी लगती है। वैसे मानो कि अगर प्रतिशत के बिना math भी बेगाना ही लगता है मेरे साथी। इसलिए प्रतिशत को अगर आप अच्छे से पढ़ना है मेरे भाई, तो जल्दी से जल्दी आप इस परिवार से जुड़िए, ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए अपने साथियों को, अपने भाइयों को। तो मैं कुलदीप आप लोगों को प्रतिशत आज अच्छे अच्छे कंटेंट्स के क्वेश्चन लेकर आया हूं, तो आप इसे ज़रूर देखिएगा लास्ट तक और फिर आप कमेंट करके बताइएगा कि ये क्लास कैसी रही। और अगर आप मेरे बड़े भाई या छोटे भाई जो भी हैं, आपको अगर कुछ कमियां दिखती हैं मेरी, तो आप अपना सुझाव ज़रूर दें, मैं उसमें सुधार करूंगा और कोशिश करूंगा कि और बेहतरीन तरीके से तैयार होकर आपके सामने आऊं और ऐसे ही क्वेश्चन आपको अच्छे से बताते रहूं और आपके जो सपना है उसे साकार करने के लिए एक अहम या एक छोटा सा योगदान मेरे तरफ से भी रहे math और reasoning में। ठीक है, तो ठीक है साथी, आज का पहला क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन लिखा है मेरे भाई। पहला क्वेश्चन ये है कि छः प्रतिशत का कितना प्रतिशत पाँच है, पाँच परसेंट है। ठीक है, छः प्रतिशत का कितना प्रतिशत पाँच परसेंट है, छः प्रतिशत का, तो छः प्रतिशत का कितना प्रतिशत, कितना प्रतिशत पाँच प्रतिशत है। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहते हैं मेरे भाई। और ऐसे लगाने के लिए आप दो विधियां हैं मेरे भाई, जैसे कि जैसे कि दिया है मेरे भाई कि छः प्रतिशत का छः गुणे, ठीक है, इस प्रतिशत को अगर आपको नंबर में चेंज करना होता है तो एक बटे सौ का ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, का कितना प्रतिशत, का कितना प्रतिशत पाँच परसेंट है, मान लेते हैं एक्स प्रतिशत क्या है, पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट को क्या लिखते हैं एक बटे सौ, ठीक है, सौ से सौ कट जाएगा तो एक्स बराबर हो जाएगा पाँच बटे छः। अब इसी को प्रतिशत में चेंज करेंगे तब क्या होगा, यहाँ पे सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, दो तिहाई छः, दो पच्चीस दस, ये हो जाएगा आपका दो सौ पचास बटे तीन। अगर इसे आप डिवाइड करेंगे, इसे आप डिवाइड करेंगे तो तीन उठे चौबीस, तीन तिरिके नौ दशमलव, तीन तिरिके नौ, तीन तिरिके नौ, या फिर इसे लिख सकते हैं तिरासी सही एक बटे तीन परसेंट। ये ऑप्शन नंबर सही है मेरे भाई, डी फॉर देवसेना। तो इस टाइप के क्वेश्चन में कुछ करना नहीं है, बस क्वेश्चन को पढ़ना है अच्छे से। और ये क्वेश्चन मेरे भाई आया है यूपीएसआई 2017 में आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो देखो छः परसेंट का कितना परसेंट, कितना प्रतिशत, पाँच प्रतिशत है। तो कुछ नहीं किया, जैसे लिखा था छः प्रतिशत, तो छः प्रतिशत को अगर नंबर में चेंज करना होता है तो हमने आपको बताया था एक बटे, यानी कि प्रतिशत को अगर हटाना होता है तो एक बटे सौ हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देते हैं। और मान लिया हमने कि एक्स प्रतिशत जो है वह क्या है, पाँच परसेंट के बराबर है, तो पाँच परसेंट को अगर नंबर में अगर हम फ्रैक्शन में अगर उसको चेंज किए तो वन बाई हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दिया। और जो प्रोसेस था उसको हमने क्या किया, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल कर दिए, फाइव है इधर मल्टीप्लाई में जो चीज़ें होती हैं अगर इक्वल के दूसरे साइड जाती हैं तो रिवर्स हो जाती हैं, अगर मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में हो जाएगा, अगर डिवाइड में इधर है तो इधर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ठीक है, अगर इधर प्लस है तो इधर माइनस, अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगा। उसी तरह पाँच पाँच बट्टे छः आ गया। इसको चेंज करना था प्रतिशत में, और जब किसी चीज़ को प्रतिशत में चेंज करना तो सौ का मल्टीप्लाई करते हैं और ऐसे मल्टीप्लाई करके हमने ला दिया तिरासी से एक बटे तीन परसेंट, या उसे बोलते हैं तिरासी दशमलव तीन तीन परसेंट, जो कि option number D for Devsena आपका सही है। मेरे भाई एक बार कमेंट करके आप बताइएगा कि ये सवाल कैसा था। अब दूसरा क्वेश्चन है, लिखा है कि पैंसठ ग्राम दो किलोग्राम का कितना प्रतिशत है, बताना है। कंपेयर देखो किससे कर कर रहा है। पहले क्वेश्चन को अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसको समझने की कोशिश कीजिए कि आखिरकार पूछा क्या है। तो कंपेयर किया, तुलना किया किससे, दो किलोग्राम से। तो जिससे तुलना किया जाता है उसको सदैव हर में लिखते हैं। कहाँ लिखते हैं, हर में लिखते हैं। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि जो भी चीज़ें होंगी वह एक ही यूनिट में होगा। जैसे अगर ये किलोग्राम में है तो ये भी किलोग्राम में होना चाहिए, ठीक है, या फिर ये ग्राम में है तो इसे भी ग्राम में आप बदल दीजिएगा। तो एक किलोग्राम बराबर होता है मेरे भाई वन थाउजेंड ग्राम। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो इसे हम लिख सकते हैं दो की जो दो के जी को या दो किलोग्राम को हम लिख सकते हैं टू थाउजेंड, ठीक है। अब ऊपर क्या था, सिक्सटी फाइव था, मतलब पैंसठ था। ये पूछा था कितना प्रतिशत है, तो ये प्रतिशत में चेंज करना था मेरे भाई, ठीक है। जब किसी चीज़ को प्रतिशत में चेंज करना होता है तो सौ का मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो इसे अब काटेंगे हम क्या, पैंसठ बटे बीस को, ठीक है। तो क्या होता है, बीस तिहाई साठ, साठ हो गया, पाँच बच गया। अब देखो बीस दूना चालीस, चालीस फिर दस, बीस पच्चीस सौ, तो ये हो गया आपका तीन दशमलव दो पाँच प्रतिशत, जो कि ऑप्शन नंबर होगा मेरे भाई। ऑप्शन नंबर तो ऐसे नहीं दिया है, लेकिन इसको अगर हम छोटा कर लें तो पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह और पाँच चौको बीस, ये वाला ऑप्शन में दिया है, ठीक है। तेरह बटे चार, ये ऑप्शन नंबर कौन सा है, तेरह बटे चार, option number A for Agra सही है मेरे भाई, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके आते रहते हैं। ये आया है क्वेश्चन एसएससी सीजीएल 2008 में, एसएससी सीजीएल 2008 में आया हुआ यह प्रश्न है। और इस तरह के क्वेश्चन आपके UP POLICE में भी आ सकता है, या फिर आपके ग्रुप डी या फिर रेलवे NTPC में भी आते रहते हैं इस टाइप के क्वेश्चन। ssc gd में भी हमने देखा है इस टाइप के क्वेश्चन कभी ना कभी आया हुआ है, ठीक है। तो आप तैयारी कीजिए बिंदास, और सच बता रहा हूँ अपने सपनों को साकार कीजिए अच्छे से। और हम कह रहे हैं ना मेरे भाई कि आप ये मत देखिए कि आज वो तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप अभी से लग जाइए, ठीक है। अपने बारी का इंतज़ार मत कीजिए। एक गांव में तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं। यदि गांव की कुल जनसंख्या इतना हो तो उसमें अशिक्षित लोगों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखो जनसंख्या मान लेते हैं, जनसंख्या, तो जनसंख्या जो होता है अपने में क्या होता है मेरे भाई, सौ परसेंट होता है। क्या होता है, सौ परसेंट होता है। जो कुल होता है वही सौ परसेंट होता है। ये चीज़ें हो गई। अब देखो जनसंख्या में दो लोग निकलेंगे, टू टाइप्स के, एक शिक्षित होंगे तो एक अशिक्षित वर्ग होगा, एक शिक्षित वर्ग होगा, शिक्षित वर्ग, और एक होगा अशिक्षित वर्ग। शिक्षित वर्ग दिया है शिक्षित तीस प्रतिशत, तो अरे सॉरी, तो मेरे भाई सौ में से तीस जब घटाएंगे तो अशिक्षित कितने होंगे, सत्तर प्रतिशत होंगे। हो गया यहाँ तक। लिखा है कि यदि कुल जनसंख्या छाछठ सौ है, ये जनसंख्या यहाँ पे दे दिया, सौ परसेंट का मान दे दिया छाछठ सौ, ठीक है, यानी कि अगर हम ये भी लिख सकते हैं कि सौ परसेंट बराबर क्या है, छाछठ सौ, छाछठ सौ। ये सौ परसेंट मतलब क्या होता है, कुल होता है, कुल जनसंख्या, ठीक है, कुल जनसंख्या। आप देख लीजिएगा। तो पूछा क्या, तो अशिक्षित लोगों की संख्या क्या है, तो अशिक्षित हमने क्या देखा कि सत्तर परसेंट है, सत्तर परसेंट। मेरे भाई कुल को हम सौ परसेंट भी बोल सकते हैं या कुल जो दिया है छाछठ सौ इसे भी बोल सकते हैं। यह इन परसेंट था या इन नंबर था, जनसंख्या में था, लेकिन ये सौ परसेंट कुल है तो उसमें शिक्षित तीस परसेंट है तो अशिक्षित कितने रहेंगे, सत्तर परसेंट, तो सत्तर परसेंट के बराबर कर देंगे। ठीक है, ये हो गया ऐकिक नियम। और छाछठ सौ ऐसे करके ये जो सत्तर है इसका इसमें मल्टीप्लाई करेगा, गुणा करेगा, ये जो पहले सौ परसेंट था यह डिवाइड कर देगा, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो बचा क्या छाछठ गुणे सत्तर। और इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो गया, सात छक बयालीस और सात छक बयालीस ये हो जाएगा छियालीस। तो छियालीस सौ बीस क्या है, अशिक्षित है, बी फॉर बाहुबली, आपका ऑप्शन बी सही होगा। तो मेरे भाई आप इस टाइप के क्वेश्चन आप ज़रूर लगाइएगा, कुछ करना नहीं है। जनसंख्या सौ परसेंट होता है और होता ही है, सौ परसेंट ही होता है, है ना। जो जो चीज़ें कुल होती हैं, टोटल होती हैं, उसे सौ परसेंट लिखते हैं, या नंबर में अगर फ्रैक्शन में लिखना हो तो वन लिखते हैं, ठीक है। आधी अगर बोले तो वन बाई टू लिखते हैं, हमने आपको बताया था। अब जनसंख्या में दो वर्ग के लोग आएंगे, एक शिक्षित वर्ग आएगा कि अशिक्षित आएगा। शिक्षित दिया था तीस परसेंट, तो टोटल सौ है, तो तीस परसेंट शिक्षित है, तो अशिक्षित कितने रहेंगे, सत्तर परसेंट। ये नॉर्मल सी बातें हैं, आपको पता होना चाहिए। और दिया है कि कुल जनसंख्या जैसे नंबर में छाछठ सौ दिया है, तो ये मेरे अनुसार है, ये क्वेश्चन के अनुसार है, ये मेरे अनुसार था तो क्वेश्चन के अनुसार क्या होगा, तो छियालीस सौ बीस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी फॉर बाहुबली सही है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। और ये क्वेश्चन मेरे भाई ना, जो ये वाला क्वेश्चन ये पूछा है S S C C H S L दो हज़ार चौदह में, S S C C H S L दो हज़ार चौदह में आया हुआ ये प्रश्न है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि S S C C G L दो हज़ार दस में है, ये ये प्रश्न पूछा है। और इसमें दिया है कि यदि किसी विद्यालय में सत्तर प्रतिशत लड़के हैं और लड़कियों की संख्या पाँच सौ चार हो तो लड़कों की संख्या। मेरे भाई विद्यार्थी क्या होते हैं, सौ परसेंट होते हैं। विद्यार्थी क्या होते हैं मेरे भाई, विद्यार्थी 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 क्या होते हैं, सौ परसेंट होते हैं। ठीक है, अब इसमें दो वर्ग आता है, एक आता है लड़का तो दूसरा आता है लड़की, ठीक है। तो कुछ दिया होगा, दिया है कि यदि किसी विद्यालय में सत्तर प्रतिशत लड़के हैं तो लड़के क्या हैं, सत्तर प्रतिशत, और हमें पता है कि विद्यार्थी सौ परसेंट होते हैं, तो सत्तर प्रतिशत अगर लड़का है तो तीस प्रतिशत क्या होंगे, लड़कियां होंगी। और ये दिया भी है नंबर में पाँच सौ चार, ये क्वेश्चन के अनुसार है और ये मेरे अनुसार है कि तीस परसेंट लड़कियां होंगी। क्यों? क्योंकि सत्तर प्रतिशत लड़के दिया है क्वेश्चन में, तो तीस परसेंट क्या होंगी, लड़कियां, लेकिन क्वेश्चन में पाँच सौ चार नंबर में दिया है। तो मेरे भाई पूछा क्या है, तो पूछा क्या है तो लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या में ये क्या है, सत्तर प्रतिशत मेरे अनुसार। चलो तो नंबर में क्या होगा, तब क्या करते हैं, पाँच सौ चार में जो यहाँ पे हम निकालते हैं, ज्ञात करते हैं, उसी का मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब बटे क्या हो जाता है, तीस प्रतिशत, यानी कि ये वाला जो पहला वाला नंबर होता है, ये जीरो से जीरो कट जाएगा। ये देखो थ्री से काटेंगे, थ्री वन जा या तीन कम तीन, दो, तीन छः अठारह, तीन उठे चौबीस, तो आपको मिला क्या, एक सौ अड़सठ गुणे सात। ये मल्टीप्लाई करेंगे आप और ऑप्शन मैच हो जाएगा। और मल्टीप्लाई करके मैं यहाँ पे दिखा भी दे रहा हूँ, एक किसका, एक सौ, एक सौ अड़सठ गुणे सात का। मेरे भाई आप लोगों से निवेदन है और गुजारिश भी है कि यहाँ पे हम स्टेप बाय स्टेप नहीं लिख पाते हैं, लेकिन जो लिख रहे हैं उस तरह अगर आप कॉपी पे नोट करेंगे आप तो बिल्कुल एकदम अच्छे से आपको वो होगा। जगह की थोड़ी सी अभाव है इस वजह से, ठीक है। तो इसका मल्टीप्लाई कीजिए, सात अठे छप्पन, सात छः बयालीस, अब पाँच सैंतालीस, सात चार ग्यारह, हो जाएगा ग्यारह सौ छिहत्तर। ऑप्शन नंबर मेरे भाई ए फॉर आगरा सही होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी अगर आए और न्यूमेरिकल डाटा चेंज हो तो आप कर लीजिएगा कि टोटल क्या सौ परसेंट होते हैं, लड़कियां क्या होते हैं, लड़के क्या होते हैं। तो अगर दिया सत्तर परसेंट लड़के हैं तो तीस परसेंट ऑटोमेटिक लड़कियां हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि हम सौ में से घटा लेते हैं, ठीक है। S S C C G L दो हज़ार दस में ये क्वेश्चन आया है। अब देखिए, देखिए ये क्वेश्चन है S S C M T S दो हज़ार तेरह और एम टी एस का फॉर्म निकल गया है। जो भी मेरे भाई, जो भी मेरी बहनें अगर एम टी एस की फॉर्म अभी तक नहीं डाले हैं तो आप जाइए साइबर, साइबर कैफ़े पे, जल्दी से फिलअप कीजिए और तैयारी में लग जाइए, ठीक है। पूछा कि एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों में सत्तर परसेंट उत्तीर्ण हुए, तो कुल परीक्षार्थी क्या होंगे, कुल परीक्षा परीक्षार्थी ना, और मेरे भाई क्या नंबर में दिया, सत्तर परसेंट।
ठीक है, परीक्षार्थी लिख दो, ठीक है। ये होता है सौ परसेंट, ये होता है सौ परसेंट। इस, इसमें क्या होते हैं, टू टाइप्स के लोग होते हैं, एक होते हैं उत्तीर्ण तो एक होता है अनुत्तीर्ण। क्या होता है, एक उत्तीर्ण तो एक होता है अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण, ठीक है, अनुत्तीर्ण होता है। और उत्तीर्ण दिया है सत्तर परसेंट, तो अनुत्तीर्ण कितने होंगे, तीस परसेंट होंगे। कितने होंगे, तीस परसेंट, ठीक है। अब नंबर में कुछ दिया होगा, लि-, लिखा है कि यदि अनुत्तीर्ण की संख्या चार सौ बीस है, चार सौ बीस है, तो पूछा क्या है, तो परीक्षार्थियों की कुल संख्या क्या होगा, तो ये तीस परसेंट मेरे अनुसार है और क्वेश्चन में दिया है कि ये तीस परसेंट चार सौ बीस है, तो ये जो मेरे अनुसार सौ परसेंट है यह इसके अनुसार कितना होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा चार सौ बीस। ये भी कर सकते थे, ये तीस का कितना गुना है, ठीक है, तो ये तीस का चौदह गुना है, तो चौदह गुना इसका करेंगे तो चौदह सौ आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे करना है आपको तो चार सौ बीस गुणे सौ, अब बटे क्या होता है तीस, जीरो जीरो कट जाएगा, ये हो जाएगा चौदह। तो चौदह जब हो जाएगा तो चौदह के पीछे दो जीरो लगा देंगे तो यह कुल विद्यार्थियों की या परीक्षार्थियों की संख्या आ जाएगा मेरे भाई, ठीक है। ये टोटल होता है, क्या होता है, टोटल होता है, ठीक। तो इस टाइप के क्वेश्चन ऐसे ही लगाइएगा और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है मेरे भाई। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन था और आप लोग एक बार कमेंट करके ये बताइएगा कि आज का सेशन कैसा रहा। थोड़ा ही क्वेश्चन लेकर आता हूँ लेकिन बहुत बेहतरीन क्वेश्चन मैं ढूंढ के लाता हूँ और आपके जो भाई टेक्निकल बॉय हैं उनका भी बहुत सहयोग रहता है इस क्वेश्चन में, वो भी ढूंढ के लाते हैं और एडिट करके आपके सामने लाते हैं। कभी-कभी गलतियाँ हो जाती हैं, उसके लिए हम क्षमा मांगते हैं आपसे, लेकिन मेरे भाई बहुत ये जो आपका टेक्निकल बॉय बहुत मेहनत करता है, उसके लिए आप लोग प्यार अपना ज़रूर दीजिएगा उसे, ठीक है। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे इसी टॉपिक से रिलेटेड बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाइयों को जोड़िएगा और उनसे बोल दीजिए कि रीजनिंग एंड मैथ वाला आपको तैयारी कराएगा आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं, जैसे वो पुलिस, लेखपाल, एसएससी, आपका एसएससी एमटीएस हो गया या फिर ssc gd हो गया, RAILWAY GROUP-D हो गया, railway NTPC, railway loco pilot हो गया, इस टाइप के क्वेश्चन मतलब जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं और इसमें इस टाइप के जो भी क्वेश्चन आएंगे अच्छे अच्छे वो सब आपके इस प्लेटफॉर्म पे बताया जाएगा, आपके इस परिवार में बताया जाएगा मेरे साथी। तो ठीक है मेरे साथियों, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद मेरे भाई।